दोस्तों, हर बार की तरह ये वीडियो भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, जरा तीन चार मिनट यहाँ पे ध्यान दे दो, आपका आज का काम हो जाएगा। आज का हमारा मुद्दा ये है कि जब भी आप लोग खेतों में pesticide को स्प्रे कर रहे होते हो या pesticide को आप लोग छिड़क रहे होते हो, तो उस समय आपको कौन-कौन सी सावधानियां बरतनी चाहिए, यानी कि आप लोग को कौन-कौन से प्रिकॉशंस को वहाँ पे बरतना चाहिए जब आप लोग pesticide को स्प्रे कर रहे होते हो। तो आइए जानते हैं इसी क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन अपने इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले तो मैं यहाँ पे आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि ये जो pesticide होता है इसके अंदर होता है जहर। जहर इन द सेंस केमिकल होता है इसके अंदर। अभी मैं आप लोग को यहाँ पे अगर एक एग्जांपल दूँ तो ऐसा समझो कि समझ लो मैंने यहाँ पे गेहूँ की खेती करी है, तो गेहूँ की खेती में सब जगह गेहूँ के क्रॉप उग गए हैं, गेहूँ की फसलें उग गई हैं, लेकिन गेहूँ के साथ साथ में बहुत सारे फालतू के झाड़ उग गए हैं, मतलब फालतू के पेड़ पौधे जम गए हैं। अभी मैं नहीं चाहता हूँ कि फालतू के पेड़ पौधे बड़े हों और हमारी गेहूँ को ढक लें। अगर वो फालतू के पेड़ पौधे बड़े हो जाएंगे और हमारी गेहूं को ढक लेंगे, आपको मालूम है पेड़ पौधे बड़े कैसे होते हैं, with the help of photosynthesis. अभी जब हमारे गेहूं के पेड़ को वो फालतू के घास फूस ढक लेंगे तो उनको सनलाइट नहीं मिल पाएगी, मतलब गेहूं को सनलाइट नहीं मिल पाएगी, और जब गेहूं को सनलाइट नहीं मिल पाएगी तो वो अपना फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा, और जब वो अपना फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा तो वो हमारा प्लांट वैसे ही मर जाएगा और हमें मुनाफा नहीं हो पाएगा, हम ज़्यादा पैसा नहीं छाप पाएंगे। तो कहीं ना कहीं कहने का मतलब ये है कि हम लोग खेतों में pesticide इसलिए डालते हैं ताकि वो फालतू के अनवांटेड घास फूस जो होते हैं वो मर जाएं। लेकिन मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं ये pesticide जो होते हैं इनका इस्तेमाल थोड़ा कम करना चाहिए। क्यों कम करना चाहिए? क्योंकि यार देखो, हमारे पेड़ पौधों का, हमारे प्लांट का खुद का अपना एक इम्यून सिस्टम होता है, मतलब उनके पास खुद रोगों से, बीमारियों से लड़ने की क्षमता होती है। अगर हमारे पेड़ पौधों को कोई बीमारी उमारी हो रही है या कोई फंगस वंगस अटैक कर रहा है या कोई कीड़े मकोड़े लग रहे हैं उसको, तो वो खुद से उसको मारने की क्षमता रखते हैं। जैसे मान लो मेरे ह्यूमन बॉडी के अंदर अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह से आ रहा है तो कैसा मैं बीमार हुआ तो मैं तुरंत भाग के जाऊंगा डॉक्टर के पास दवा लेने के लिए? नहीं, पहले मैं एक दो दिन देखूंगा, बैठ के आराम करूंगा कि मैं ठीक हो पा रहा हूँ कि नहीं। हाँ, अगर बीमारी काफ़ी सीरियस हो गई उस समय जाके मैं दवाई लूँगा डॉक्टर के पास। बट कैसा होता है कि हमारे पेड़ पौधों को बीमारी लगती है या हमारे पेड़ पौधों में कोई कीड़े मकोड़े लगते हैं या अगल बगल में ज़्यादा फालतू के झाड़ वाड़ उग जाते हैं, तो हम लोग तुरंत ही pesticide लेके पहुंच जाते हैं और छिड़कना शुरू कर देते हैं। और इससे होता क्या है कि समझ लो मैंने खेत आज भरा है, पूरा पानी से चौचक भर दिया पूरा खेत, और मैंने pesticide डाल दिया उसके अंदर, तो आपको मालूम है खेतों में जो पानी होता है ये बहता है, तो ये खेतों का पानी बहते बहते जाता है नालियों के अंदर, मतलब बेसिकली नालियों से ही खेत भरते हैं हम लोग, लेकिन खेत में पानी ज़्यादा हो गया तो वो पानी वापस से रिवर्स फ्लो होगा नालियों में। मतलब खेत में हमने डाल दिया है बहुत सारा यूरिया वगैरह डाल दिया है, यानी कि बहुत सारे केमिकल वाले खाद जो थे वो हमने डाल दिए इसके अंदर, और बहुत सारे केमिकल pesticide जो थे वो हमने उसको डाल दिए। तो अभी ये केमिकल pesticide जिसके अंदर होता है जहर, वो जहर वाला सब सब्सटेंस जो होगा नालियों में जाएगा और फिर नालियों से जाएगा नहरों में, नहरों से जाएगा नदियों, नदियों में जाएगा, और नदियों के अंदर आपको मालूम है, नहरों और नदियों के अंदर आपको मालूम है बहुत सारे एक्वेटिक एनिमल्स रहते हैं, जैसे कि हमारी मछलियाँ वगैरह हो गई। तो ये लोग भी पानी के अंदर ही अपना सांस वास लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, सब कुछ। तो कहीं ना कहीं इन लोग के ऑक्सीजन लेने के समय या खाने पीने के समय पे वो जो पॉइजन था, जो कि हमारा केमिकल सब्सटेंस था, है ना, यूरिया वगैरह, वो उनके पेट में चले जाएगा। और समझ लो मैं बहुत बड़ा शौकीन हूँ मछली खाने का, तो मैं रोज़ मछली खाऊंगा। मैंने समझ लो आज एक मछली खाया तो कहीं ना कहीं वो मछली के अंदर थोड़ा सा पॉइजन था, वो मेरे बॉडी में गया। फिर मैंने कल एक और मछली खाया, क्योंकि यार मैं मछली का शौकीन हूँ तो मैं कल भी मछली खाऊंगा, तो मैं कल भी मछली खाया तो थोड़ा सा जहर फिर से मेरे बॉडी में गया in the form of chemical urea. मैंने तीसरे दिन मछली खाया, तो मैं लगातार मछली खा रहा हूँ, तो थोड़ा थोड़ा करके ऐसा होगा कि एक समय पे मेरी पूरी बॉडी के अंदर बहुत सारा जो पॉइजन था, मतलब बहुत सारा जो केमिकल कंपाउंड यूरिया था वो भर जाएगा। कहीं ना कहीं वहाँ पे मुझे उसका साइड इफेक्ट जो होगा वो देखने को मिलेगा, मेरी बॉडी प्रॉपर काम करना बंद कर देगी, मेरी बॉडी में पॉइजन इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। तो इसी पूरे प्रोसेस को हम लोग कहते हैं बायोमैग्नीफाइज। कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि ये जो पॉइजन है, ये पॉइजन फूड चेन के माध्यम से हम ह्यूमन बॉडी को ही अल्टीमेटली डिफेक्ट करने वाला है, हम ह्यूमन बॉडी को ही अल्टीमेटली परेशान और नुकसान पहुंचाने वाला है। अब यहाँ पे आप लोग को कुछ पॉइजनस pesticide के नाम बताते हैं, जो कि पहला फेमस है डीडीटी और दूसरा है मेलाथियोन एंड थर्ड यहाँ पे है उसका नाम है क्लोरोपाइरीफोस। ये सब जो pesticide हैं बेसिकली देखा जाए तो ये सब जहरीले pesticide होते हैं जिनके अंदर पॉइजन होता है। तो यार ये तो बात हो गई पूरी कि हमारी ह्यूमन बॉडी को इससे क्या नुकसान होने वाला है। तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे ये समझते हैं कि जब हम लोग ये pesticide को खेतों में छिड़क रहे होंगे, स्प्रे कर रहे होंगे, उस समय हम लोग को कौन-कौन से प्रिकॉशन को ध्यान में रखना पड़ेगा, क्योंकि ये पॉइजनस होता है। तो यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले ये ध्यान देना है कि जब भी हमारे खेतों को रिक्वायरमेंट हो तभी ही आप pesticide को छिड़कें खेतों में। ऐसा नहीं कि मनमानी आप लेके खड़े हो गए हैं pesticide, बस बाटला लेके लाद लिए बाटला पीठ पे और लेके पहुंच गए खेतों में, नहीं, ऐसा मनमानी नहीं डालना है। मैंने आपको बताया थोड़ा टाइम पहले क्या नुकसान हो सकता है इसका, तो एक्स्ट्रा में फालतू में क्यों आपको डालने का है केमिकल। एंड अब क्योंकि यार ये pesticide जो होता है ये जहरीला होता है, पॉइजनस होता है, तो जब भी आप लोग इसको छिड़क रहे होंगे, जब भी आप लोग इसको स्प्रे कर रहे होंगे, उस समय आपको कपड़े से अपनी नाक वगैरह को बंद कर लेना है, या फिर आपको मास्क वगैरह भी लगा लेना है, ताकि वो जो पॉइजन के पार्टिकल होंगे वो गैस के माध्यम में जब आप छिड़केंगे नोज़ के थ्रू आपकी बॉडी के अंदर ना जाएं। एंड दूसरा, जिस डंडे से आप लोग छिड़कोगे उस pesticide को खेतों में, वो डंडे को पकड़ना ऐसा नहीं बस नॉर्मल पहुंचा और लॉलीपॉप जैसा समझ के पकड़ लिया, नहीं, उसको आप लोग को पकड़ने से पहले थोड़ा ग्लव्स व्लव्स पकड़ो, थोड़ा प्रोफेशनल टाइप में बनो यार, क्या ये सब चिंदीगिरी कर रहे हो तुम लोग। दूसरा, अभी ऐसा नहीं कि आपके पास बहुत सारा pesticide है रखा हुआ तो आप लोग ऐसे मनमानी कहीं भी फेंके जा रहे हो, छिड़के जा रहे हो, ऐसा नहीं करो यार। खेतों में, खेतों को ख़राब मत करो। खेतों के अंदर जो बैक्टीरिया वगैरह, कीटाणु वगैरह हैं, वो सब ऐसे सब बेकार नहीं है, सब सब फालतू नहीं है, कुछ बेकार होते हैं लेकिन सबको नहीं मारना है हमें। खेतों की फर्टिलिटी को मेंटेन रखने के लिए उनका होना बहुत ज़रूरी है। तो खेतों में अनावश्यक जब रिक्वायरमेंट ना हो, ऐसे मनमानी आप लोग लेके pesticide पहुंच के और ऐसा pesticide का स्पाइल करोगे तो वो ठीक नहीं बात है, तो उसको अवॉइड करो। दूसरा यार, अगर आप लोग बहुत बड़े पियक्कड़ हो, आप लोगों ने नहीं पाया दो तीन हफ्ते से, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप pesticide की बोतल को खोल के उसको गटक जाओ, नहीं नहीं भाई, उसको बिल्कुल भूल गई मत पीना, नहीं तो आप लोग आपका वहीं पे स्वाहा हो जाओगे, वहीं पे चल बसोगे। एंड आपने यहाँ पे अब तक ये जो छः सात प्रिकॉशंस आपने देखे हैं, ये सब इंस्ट्रक्शन है, इन्हीं को एक बार फिर से पढ़ो, वही बताया यहाँ पे। चलो भाई अब मजाक से हटके सबसे इंपॉर्टेंट बात देखते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि जब बरसात का समय है और जब गर्मी का समय हो और ज़ोर से हवाएँ चल रही हैं, मतलब तूफान उफान आ रहा है, और उस तूफान की दिशा में आपको बिल्कुल भी pesticide इस्तेमाल नहीं करना है, नहीं तो आप अपने खेत में pesticide डालोगे और तूफान आएगा जोर से तो वो हवाओं के साथ में pesticide को दूसरे किसी खेत में जाके छोड़ देगा, और भैया उसके मान लो उसके खे, उसके खेत में नहीं ज़रूरत हो pesticide की तो भी वहाँ पहुँच जाएगा, वहाँ पे समझ लो सामने वाले को तकलीफ हो जाएगी। And that's it. I hope आप लोग को क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं और आपके सभी सवालों के जवाब जैसे कि हम आपको देते ही हैं, इस बार भी आपको आपके सभी सवालों के जवाब हमारी तरफ से मिल जाएंगे। एंड हाँ, अगर आप लोग को हमारे वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है तो यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं करते हो? एंड अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में कुछ और नए इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ में। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।